जब मैं स्टूडेंट थी तो हमारी प्रिंसिपल जो हमारी टीचर हुआ करती थी, उन्हें देखकर मेरा अक्सर दिल होता था कि मैं भी बड़ी होकर टीचर बनूँगी। कि शुरू शुरू में मुझे पढ़ाना बिल्कुल भी नहीं आता था और मेरे अंदर इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं था कि मैं बोल सकूँ या किसी से बात कर सकूँ। लेकिन जब मैं उस स्कूल में गई तो हमारी प्रिंसिपल ने मेरी बहुत हेल्प की और मुझे पढ़ाना सिखाया और मैंने बहुत कुछ उस, उसी स्कूल से सीखा। जब शुरू शुरू में मैंने आगाही सेंटर शुरू किया तो सिर्फ दो तीन ही लड़कियाँ आ रही थी। उसके बाद मैं सबके घरों में गई, मैंने सबको बुलाया, सबको कहा कि अगर आप लोगों को ख़ुद को पढ़ना आएगा तभी आप अपने बच्चों के ऊपर ध्यान देंगी। मुझे बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा, तब जाकर वो हमारे घर आई पढ़ने के लिए। और कभी कभी तो ऐसा होता था आती भी नहीं थी, फिर मैं उनके घर जाती थी, उनको बुला कर लाती थी। तो मेरे पास तीन ज़बान की औरतें आती हैं, लड़कियां हैं, पठान हैं, कच्छी हैं और बंगाली हैं। मैं ज़्यादातर कोशिश करती थी कि मैं आसान से आसान उर्दू बोलूँ ताकि उन्हें पढ़ मतलब मेरी बात समझ में आए, क्योंकि जब तक मेरी बात समझ में नहीं आएगी तो मुझे नहीं लगता कि उन्हें कुछ आएगा। मैं कोशिश करती हूँ कि वो क्या बोल रही हैं। हाँ, जैसे कि किसी को उर्दू आती है तो मैं उनसे कहती हूँ कि ये मुझे क्या कह रही है, आप मुझे बताएं, क्योंकि मुझे कोई और ज़बान नहीं आती। तो वो उनसे बात करती थी, फिर वो मुझे बताती थी। फिर कुछ अल्फाज थे उन्हें नहीं आते थे, लेकिन मैं बार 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 दोहराई करवाती थी उनसे, इस तरह उन्हें भी बोलना आ रहा है। अब जब लड़कियां मेरे पास पढ़ने आती थी, औरतें भी पढ़ने आती थी, और वो पहले आते ही अपनी बातों में लग जाती थी कि ये हुआ वो हुआ, और मेरी घरेलू जो बातें होती हैं, अपनी परेशानियां बता रही होती थी। पहले मैं उनकी सुनती थी, मुझे भी इस तरह पता चले कि उनके घर का माहौल कैसा है, क्या मसले उनको पेश आ रहे हैं। जब मैं पढ़ाती थी तो एक को नहीं आता था तो दूसरी उसको कहती थी नहीं ये ब है, ब पढ़े, बा नहीं पढ़े। इस तरह वो एक दूसरे को सिखाती थी और फिर इस तरह उनकी आपस में दोस्ती भी हो गई। और इस तरह जो जिन्हें बिल्कुल नहीं आता था और जिन्हें थोड़ा बहुत आता था तो वो उनसे मदद लेकर वो भी पढ़ना सीख रही हैं, क्योंकि आपस में जो दो साथ में बैठा होता है उनसे ज़्यादा सीखा जाता है। मेरे पास तीन तरह की मतलब ज़बानों की लड़कियां और औरतें हैं, कच्छी भी हैं, बंगालन भी हैं और पश्तो भी हैं। तो जो कच्छियों के घर में बनता था, ज़ाहिर सी बात है वो बंगालियों के घर में नहीं बनता था, क्योंकि उनके और उनके खानों में फ़र्क था। तो जो बंगाली लड़कियां थी वो झींगा बना कर लाती थी फ्राई करके, फिर वो खिलाती थी तो बहुत मज़ा आता था हमें सबको खा कर भी। और पश्तो भी खाना बना कर लाती थी तो सब मतलब एक दूसरे का खाना भी खाती थी और उन्हें अच्छा लगता था कि हम एक नया खाना खा रहे। तो जो कच्छी लड़कियां थी उन्होंने कहा कि झींगा किस तरह बनता है हमें आप बताएं। फिर वो उन्होंने फ्राई का पूरा तरीका बताया, जिनको लिखना आ रहा था वो लिख रही थी तरकीबें, फिर घर जाकर उन्होंने ट्राई भी किया, बनाकर दूसरे दिन लेकर भी आई।
रखें। हमारी आगाही में एक किताब है सेहत और सफ़ाई की और जो बीमारियाँ आजकल चल रही हैं उनके मुतालिक, लेटरिन के मुतालिक सब कुछ मैंने बताया कि आप खाना खाने से पहले हाथ धोएँ, खाना खाने के बाद हाथ धोएँ और किस तरह खाना पकाते हैं, वो जगह कैसी होनी चाहिए, सब कुछ मैंने बताया। फिर इस तरह मतलब तीन हफ्तों के बाद उनमें ख़ुद में भी फ़र्क आया। फिर वो साफ़ सुथरी आती थी, उनके साथ जो बच्चे आते थे वो भी साफ़ सुथरे आते थे और उन्हें मैंने ओ आर एस का तरीका बताया कि अगर बच्चों को मोशन हो जाता है तो आप ऐसे बनाकर उन्हें पिलाएँ और ज़्यादातर आप ये ख्याल रखें कि बाहर का खाना ना खाएँ। फिर इन उन लोगों में इतना शऊर आ गया कि वो बच्चों को घर पर अच्छा सा पका कर खिलाती थी। मैं चाहती हूँ मैं आगे पढ़ूँ और मैं भी अपनी प्रिंसिपल की तरह प्रिंसिपल बनूँ। मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं स्कूल में प्रिंसिपल बनूँ, क्योंकि मुझे टी सी एफ़ में पाँच साल हो गए हैं तो मुझे इतना तजर्बा हो गया है कि किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और क्या क्या होता है। तो मुझे लगता है मैं कर पाऊँगी, कोशिश करूँगी तो हो जाएगा मुझसे भी।